Welcome back दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं tata nexon के XM model के मॉडिफिकेशन की। और अपने सामने खड़ी है ये व्हाइट कलर वाली गाड़ी और काफ़ी कुछ एक्सेसरीज का जो इंस्टॉलेशन है वो आज की इस वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलने वाला है। ऑलमोस्ट अगर बजट की बात करते हैं तो आज का जो बजट रहने वाला है वो करीब 60,000 रुपीज़ के आसपास रहेगा। आपको गाड़ी की एक बार इंटीरियर की कंडीशन दिखा देता हूँ, तो क्या क्या चीज़ों का जो इंस्टॉलेशन है वो क्या जाना है। तो XM model के अंदर म्यूजिक सिस्टम पहले से ही आता है, लेकिन वो छोटा वाला सिस्टम होता है, उसको अपडेट करने के बाद यहाँ पे ड्रिवन का जो टच स्क्रीन म्यूजिक सिस्टम है वो इंस्टॉल करने वाले हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो पैनल रखा हुआ है अपना, ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो पूरा ग्लॉसी फिनिश के साथ जो इसका फ्रेम है उसके साथ जो है इसका इंस्टॉलेशन कंप्लीट रहने वाला है। लाइटिंग सिस्टम के अंदर क्या क्या अपडेट है अगर बात करते हैं उसकी, दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हो इसके अंदर जो है इसके हेडलाइट के अंदर भी चेंज किया गया है। इसमें आपको हेलोजन बल्ब मिलता है हाई बीम के अंदर भी और लो बीम के अंदर भी, दोनों के अंदर चेंज किया गया है। दोनों के अंदर जो LED light है वो इंस्टॉल करी गई है। साथ ही साथ फॉग लाइट जो है इस वाले वेरिएंट के अंदर नहीं आती है, तो फॉग लैंप्स का जो इंस्टॉलेशन है वो भी किया गया है। दोस्तों जिन भाइयों के पास अपनी XM model है उनको पता होगा जो उनकी फॉग लाइट की असेंबली है कंप्लीट वो कुछ इस तरीके की आपको मिलती है, इंडिकेटर वाला जो पोर्शन के साथ में कनेक्ट रहता है। इसमें भी एक अपडेट किया गया है। टॉप मॉडल में तो आपको ये पोर्शन के अंदर क्रोम मिलता है, लेकिन यहाँ पे इसके अंदर भी जो लाइटिंग है वो रखी गई है और अपने जो फॉग लैम्प्स है वो इंस्टॉल हो चुके हैं। ट्रिपल कलर वाले हैं, तीन कलर को चेंज करेंगे, अभी इसको भी दिखाएंगे। और ये कंप्लीट पोर्शन यहाँ पे देख सकते हो तो अपना क्रोम इंसर्ट के साथ है। तो इसका जो अपडेट है वो काफी मुझे प्यारा लगा और मेरे सामने तो पहली बार हुआ है। यहाँ पर देख सकते हो जो कंपनी से आता है कुछ इस तरीके का रहता है, अपडेट करने के बाद जो है ये ऐसा कुछ सामने है अपने। तो काफी जो चेंजेस है इसके फॉग लाइट हाउसिंग के अंदर वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इस अपडेट को भी आप करवा सकते हैं। देखते हैं दोस्तों तो अपने जो रियर रिफ्लेक्टर है जो कि आपको इस तरीके का मिलता है, जो कि इस वाले वेरिएंट में आता है डमी टाइप का, उसको भी चेंज करके इसके अंदर अपना जो रिफ्लेक्टर है वो चेंज कर रहे हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हो तो मैट्रिक्स रिफ्लेक्टर जो है उसका जो इंस्टॉलेशन है वहाँ पर किया जा रहा है। साथ ही दोस्तों इस वाली nexon के अंदर अपनी जो है यहाँ पे आप देख सकते हो K3 वाली जो एम्बियंस लाइट है वो इंस्टॉल करने वाले हैं। बॉक्स आप यहाँ पर देख सकते हो K3 वाली रहने वाली है और आपको अंदर से दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ तरीके के बॉक्स में आपको जो चीज़ें मिल जाती हैं, 10 पीस की रहने वाली है। अपना डैशबोर्ड, अपने डोर पैनल्स और अपने जो फुटवेल्स हैं वो सारे कुछ है इसका इंस्टॉलेशन रहेगा। तो इसको दिखाएंगे किस तरीके का रहता है। तो यहाँ पे आप देखो तो अपना जो XM model के अंदर आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स नहीं मिलते हैं, तो steering mounted audio and calling control का जो इंस्टॉलेशन है वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। प्रॉपर ग्लॉसी फिनिश के साथ ये कंप्लीट है। स्पीकर की दोस्तों तो स्पीकर के अंदर कोई अपडेट नहीं किया गया है। XM model के अंदर कंपनी से पहले से ही स्पीकर्स आते हैं, तो वही स्पीकर जो है इस वाली गाड़ी के अंदर रहने वाले हैं, इसके अंदर कोई अपडेट नहीं है। साथ ही दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हो ये अपनी व्हाइट कलर की कार है और इसकी रूफ भी इस वक्त व्हाइट है, तो इसके रूफ के ऊपर भी आपको कॉन्ट्रास्ट ब्लैक कलर की जो रूफ टेपिंग है वो देखने को मिलने वाली है। तो इसका भी जो इंस्टॉलेशन है वो कंप्लीट रहने वाला है। तो दोस्तों फ्रंट से बात करते हैं और आपको दिखाते हैं कि लाइटिंग सिस्टम के अंदर क्या क्या जो है वो अपडेट इस गाड़ी के अंदर किया गया है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो फॉग लाइट जो है इस वाली गाड़ी के अंदर आपको नहीं मिलते हैं, तो यहाँ पे अपने जो प्रोजेक्टर वाले फॉग लैम्प्स है जो कि ट्रिपल कलर वाले हैं वो अपडेट किए गए हैं। साथ साथ ये पोर्शन यहाँ पे आप देख सकते हो बेसिकली इसके अंदर इंडिकेटर मिलता है और इसकी असेंबली मैं आपको दिखा चुका हूँ। तो इंडिकेटर यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ तरीके से आपको यहाँ पे चेंज हो चुका है। DRL और इंडिकेटर ट्विन वाला यहाँ पे जो है ये सेटअप लगा हुआ है। अपने फॉग लाइट के कलर्स की बात कर लेता हूँ, 3 कलर में चेंज होगा। तो कलर किस तरीके से चेंज होगा, सबसे पहले आपको बंद करना है, ओपन करेंगे तो यहाँ पे येलो हो जाएगा। उसके बाद दोबारा से बंद करके एक बार दोबारा से ओपन करेंगे तो ये वार्म वाइट हो चुका है। फिर से बंद करेंगे, दोबारा ओपन करेंगे जो है व्हाइट हो जाएगा। और रोड देख सकते हो तो हेडलाइट और फॉगलाइट के सेटअप के साथ कुछ तरीके का आपको जो रोड पे रिस्पॉन्स मिल जाता है, काफी आपको ब्राइट जो है वो देखने को मिल जाता है।
यहाँ पे आप देख
हेडलाइट में भी चेंज किया गया है, इसमें आपको मिलता है हेलोजन बल्ब, इसको रिप्लेस करके हाई बीम और लो बीम दोनों के अंदर जो है वो आपको LED bulb का जो इंस्टॉलेशन है वो किया गया है। 130 वोल्ट की जो LED है वो इसके अंदर इंस्टॉल करी गई है। तो ओवरऑल सामने से देखने पर ना आपको बहुत ज़्यादा ब्राइट जो है वो देखने को मिल जाएगा। जिसके हेलोजन बल्ब आते हैं उनके मुकाबले जो ब्राइटनेस है गाड़ी की बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो अगर आप हाईवे वगैरह पे भी इसको यूज़ करेंगे तो इसकी लाइट के अंदर बिल्कुल भी आपको कमी महसूस होने वाली नहीं है। चलिए अब बात करते हैं इंटीरियर एक्सेसरीज की और आपको दिखाते हैं कि इंटीरियर से कौन कौन सी एक्सेसरीज इस वाली गाड़ी के अंदर जो है वो इंस्टॉल करी गई है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देखोगे तो इसके अंदर आपको 10 पीस वाली K3 की MS lighting जो है वो लगाई गई है। और कहाँ कहाँ सबसे पहले इसका इंस्टॉलेशन है वो बताता हूँ। तो चारों दरवाजों के ऊपर आपको ये देखने को मिल जाती है। ये अपना फ्रंट डोर है, इसी साथ अपना जो रियर डोर है उसके ऊपर भी आप यहाँ पर इसको देख सकते हो। इसी तरीके से आपको वहां पर भी देखने को मिल जाती है। तो 4 पीस अपने चारों दरवाजों पर हो जाती है। इसके अलावा अपनी जो 2 पीस है वो आपको इसके डैशबोर्ड वाले पोर्शन के ऊपर यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। एक पीस आपको जो है इसके इस वाले पोर्शन के ऊपर देखने को कंप्लीट मिल जाता है। तो 2 पीस यहाँ पर लगाई गई है और तो और अपनी 4 पीस जो है ना वो आपको चारों फुटवेल्स के ऊपर जो है वो देखने को मिल जाती है। कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो चारों फुटवेल्स पर यानी टोटल 10 पीस वाले जो अपनी K3 की जो MS light है वो यहाँ पर इंस्टॉल करी गई है। इसके अंदर आपको ना 64 कलर्स को चूज करने का ऑप्शन मिल जाता है और फोन एप्लीकेशन के थ्रू जो है आप इन कलर्स को भी चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखो तो अपना जो steering mounted audio and calling controls हैं वो इंस्टॉल करे गए हैं और टाटा जेन्युइन वाले हैं। XM model के अंदर आपको नहीं मिलता है तो इसका जो अपडेट है वो किया गया है। और यहाँ पे आप देख सकते हो पियानो ब्लैक के फिनिश के साथ प्रॉपर इसका जो इंस्टॉलेशन है वो आपके सामने है। बाकी बात करते हैं अब म्यूजिक सिस्टम की दोस्तों। तो यहाँ पे आप देखो तो अपना रियर व्यू कैमरे का किस तरीके का आपको आउटपुट देखने को मिल जाता है। सबसे पहले आप यही चेक कर लीजिए। और रियर का जो व्यू है वो आपको काफी ज्यादा क्लियर देखने को मिल जाएगा। जब भी आप इसको रोड पे यूज करोगे तो काफी अच्छा जो इसका जो ओवरऑल व्यू है वो आपको देखने को मिलेगा। पार्किंग के टाइम में कहीं पर भी आपको कोई भी जो दिक्कत है वो नहीं आने वाली है। XM model में इंस्टॉल किया है तो जाहिर सी बात है इसके अंदर कैनवस का भी इंस्टॉलेशन किया गया है और कैनवस की वजह से आप यहाँ पर देख रहे हो तो यहाँ पे पार्किंग सेंसर्स की जो वर्किंग है वो भी आपको दिखाई दे रही होगी। और ये कंप्लीट जो फ्रेम है उसकी फिटमेंट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो बिल्कुल OEM fitting आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी।
इसके अलावा
कोई भी पैनल गैपिंग आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी। आफ्टर मार्केट इंस्टॉल किया गया है लेकिन आपको इसकी फिटमेंट के अंदर कहीं पर भी जो है वो अनफिटमेंट बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलने वाली है। इसके अलावा दोस्तों अब इसकी स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो 2 GB RAM अपना 32 GB internal storage के साथ जो है ये रहने वाला है और इसके अंदर आपको एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले की कनेक्टिविटी जो है वो देखने को मिल जाती है। काफी क्विक जो है इसका रिस्पॉन्सिव टच स्क्रीन है वो आप यहाँ पर देख सकते हो किस तरीके का आपको वर्किंग मिल जाता है। मल्टीपल एप्लीकेशन जो है वो आपको इसके अंदर प्री इंस्टॉल भी मिल जाती हैं, जैसे कि अपना क्रोम ब्राउजर हो चुका है, यहाँ पे मैप है। इसके अलावा आप आते हैं तो नेटफ्लिक्स है, प्ले स्टोर आता है, अपना जो है सारे फीचर्स आपको यूट्यूब वगैरह के सपोर्ट के साथ यहाँ पर देखने को मिल जाता है। जोन सी एप्लीकेशन अगर आपको इसके अंदर डाउनलोड करनी है तो उसके लिए प्रॉपर आपको प्ले स्टोर दिया हुआ है, आप यहाँ से जो है वो डाउनलोड भी कर सकते हैं। फ्लोर पर देखते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आप देखो तो कंप्लीट फ्लोर के ऊपर आपको इसकी डाई वाली जो फ्लोरिंग है उसका इंस्टॉलेशन देखने को मिल जाता है। क्रोकोडाइल डिजाइन के साथ इसका जो इंस्टॉलेशन है वो रहने वाला है।
और प्रॉपर फिटमेंट आप यहाँ पर देख सकते हो, सारे पैनल के नीचे जो है वो प्रॉपर अच्छे तरीके से जो इसकी फिटमेंट है वो आपको देखने को मिल जाती है। और इसके ऊपर रखा हुआ है कारपेट वाला मैट। आपके पास ऑप्शन है मैट्स के अंदर भी काफी सारी वैरायटीज अपने पास अवेलेबल है। फ्लोरिंग आप यहाँ पर देख सकते हो, पूरे फ्लोर के ऊपर आपको देखने को मिल जाती है। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक इसका प्लेट का भी इंस्टॉलेशन देखने को मिल जाता है जो कि nexon की प्रॉपर ब्रांडिंग के साथ है। ये वाली जो है वो नॉन इल्यूमिनेटेड है, इसे प्रीवियस वीडियोस में अपनी इल्यूमिनेटेड वाली भी लगाई हुई है, तो आपने जोन सी लगवानी है अपनी गाड़ी के लिए वो आप चूज कर सकते हैं। बाकी आते हैं एक बार रियर प्रोफाइल में और यहाँ पे फ्लोरिंग वगैरह का जो रिस्पॉन्स है, जिस तरीके की फिटमेंट है वो आपको मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देखो तो फ्लोरिंग का फिटमेंट जो है किया गया है प्रॉपर, यहाँ तक कि सारा कुछ पीस है वो आपको सीट के नीचे जाता हुआ नजर आ रहा होगा। तो कोई भी चीज गिरती है तो साफ करने में आपको काफी आसानी जो है वो रहने वाली है। और फ्लोरिंग यहाँ पर भी आप देख सकते हो बिल्कुल अच्छे तरीके से फिटमेंट के साथ है। डाई वाली फ्लोरिंग है तो जिस तरीके से फ्लोर की कास्टिंग होती है उस तरीके से इसको भी कास्ट किया जाता है। बाकी रियर का जो इसका प्लेट है वो आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरीके की आपको देखने को मिल रही है। बात करते हैं अब साइड में और साइड से दिखाते हैं कौन कौन सी एक्सेसरीज साइड प्रोफाइल से जो है वो इस गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करी गई है। तो सबसे पहले आपको मैं इसकी रूफ दिखाना चाहूँगा। तो रूफ का जो कलर है वो पूरा चेंज हो चुका है। अपनी ब्लैक कॉन्ट्रास्ट रूफ जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। डुअल टोन के कॉम्बिनेशन के साथ जो है अब ये गाड़ी आपके सामने है। और इसका जो सिर्फ और सिर्फ रूफ को डुअल टोन में कन्वर्ट नहीं किया गया है, इसका ये वाला जो पोर्शन है कंप्लीट यहाँ पे आप देख सकते हो, इसके ऊपर भी जो टेपिंग है वो लगाई गई है। इसके अलावा रूफ रेल इस वाली वेरिएंट के अंदर आपको पहले से ही मिलती है। और यहाँ पे आप आते हो तो अपने जो डोर वाइजर है वो इंस्टॉल करे गए हैं। और ये अपना क्रोम लाइन वाले जो डोर वाइजर है उसका इंस्टॉलेशन आप यहाँ पर देख सकते हो, प्रॉपर आपको देखने को मिल जाता है। nexon की ब्रांडिंग आपको यहाँ पर मिलती है, तो nexon का प्रॉपर जो डोर वाइजर है वो इंस्टॉल किया गया है। इसके अलावा नीचे आते हैं तो डोर हैंडल्स आपको ब्लैक कलर में मिलते हैं, इसके ऊपर भी अपडेट है। और यहाँ पे आप देखो तो क्रोम डोर हैंडल का इंस्टॉलेशन किया गया है, कुछ इस तरीके से आप रियर वाला देख सकते हो। और आई पॉप का जो डोर एज गार्ड है वो लगाया गया है, यहाँ पर आप इसको देख लीजिए। बात करते हैं अब इसके रियर प्रोफाइल की दोस्तों, तो यहाँ से क्या क्या इंस्टॉलेशन किया गया है। सबसे ऊपर की तरफ आप देखो तो टाटा जेनवन वाला जो shark fin type radio antenna है वो वाला एंटीना यहाँ पर इंस्टॉल किया गया है। इस वाले वेरिएंट में आपको, इस वाले जो वेरिएंट में आपको ना वो पोल टाइप एंटीना मिलता है, उसको रिप्लेस करके यहाँ पे आप देखो तो shark fin type radio antenna जो है वो इंस्टॉल किया गया है। इसके अलावा पार्शियल ट्रे जो है वो भी आ चुकी है और रियर रिफ्लेक्टर का भी जो इंस्टॉलेशन है वो किया गया है। और ये अपने जो रिफ्लेक्टर है वो मैट्रिक्स वाले यहाँ पे इंस्टॉल किए गए हैं। जब भी आप जो है पार्किंग बल्ब को जलाएंगे तो यहाँ पे कुछ तरीके से आपको फर्स्ट ऑफ ऑल जो है स्क्वेयरिंग मोड जो है देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो, दिखने में ना काफी अच्छा इसका जो लुक है वो आता है। और इंडिकेटर का भी आपको इसमें ऑप्शन मिल जाता है कि जब भी आप जिस भी साइड का इंडिकेटर पुट करोगे ये इंडिकेटर के ऊपर भी जो है सीक्वेंशियल टाइप ब्लिंक करना स्टार्ट कर देता है। जैसे कि यहाँ पे आप देखो तो इंडिकेटर पुट किया हुआ है और ये जो है वो सीक्वेंशियल टाइप ब्लिंक कर रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे आप देखते हो तो अपनी nexon की ब्रांडिंग के साथ प्रॉपर रियर गार्ड जो है वो भी लगाया गया है, तो इसका इंस्टॉलेशन भी आप करवा सकते हैं।
साथ ही दोस्तों
तो XM model के अंदर आपको रियर की जो पार्शल ट्रे है वो नहीं मिलती है, तो यहाँ पे रियर पार्शल ट्रे का जो इंस्टॉलेशन है वो भी किया गया है।
यहाँ पे आप देख सकते हो nexon की आपको प्रॉपर जो एम्बोस्ड बैजिंग है वो भी देखने को मिल जाती है, जो कि इसकी जेन्युइनिटी की जो अपनी निशानी है वो आप यहाँ पर देख लीजिए। इसमें आपको जो थ्रेड्स हैं वो नहीं मिलती हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो प्रॉपर आपको रबड़ वगैरह के साथ प्रॉपर फिटमेंट देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आप देखो तो अपना जो रियर व्यू कैमरा है वो भी इंस्टॉल किया गया है और सेम प्लेसमेंट आप यहाँ पर देख सकते हो, जिस तरीके से आपको एग्जैक्ट मॉडल में कंपनी लगा कर देती है, सेम प्लेसमेंट के ऊपर जो इसका इंस्टॉलेशन है वो किया गया है। नीचे देखते हैं तो यहाँ पे अपनी क्रोम की फुल क्रोम वाली जो साइड बीडिंग है वो यहाँ पे इंस्टॉल करी गई है। फिटमेंट आप यहाँ पर देख सकते हो किस तरीके की आपको देखने को यहाँ पर मिल रही है। तो इसका भी इंस्टॉलेशन आप करवा सकते हो, साइड के स्विचेस वगैरह से काफी हद तक जो है गाड़ी को प्रोटेक्ट कर देती है। देखो तो अपना कस्टमाइज वाला जो आर्मरेस्ट है वो भी इंस्टॉल किया गया है और इसके ऊपर प्रॉपर यहाँ पे आपको जो बर्फी डिजाइन है वो देखने को मिल जाता है। साइडों में पाइपिंग दी गई है ताकि इसका लुक जो है वो काफी अच्छा है। आपको कैसा लग रहा है आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और ये कस्टमाइज आर्मरेस्ट है तो ये वुडन वाला आर्मरेस्ट है, इसको कस्टमाइज किया गया है। काफी अच्छी जो आपको कुशनिंग है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो लॉन्ग ड्राइव वगैरह पे आप इसका यूज करेंगे तो आपको काफी ज्यादा कंफर्ट जो है वो देने वाला है। इसकी जो इंस्टॉलेशन है वो आपको मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो तो कुछ तरीके से कब्जे के थ्रू इसको जो कनेक्ट किया गया है और बहुत ही सिंपल है। और यहाँ पे आप देख सकते हो अपने जो कप होल्डर्स भी हैं वो भी यूज में रहने वाले हैं और यहाँ पे स्पेस जो है वो भी आपका प्रॉपर वर्किंग में रहेगा, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों nexon का सारा कुछ मॉडिफिकेशन आपको दिखा दिया है। एक बार मिलते हैं कार के ओनर से और जानते हैं कैसा कुछ उनका फीडबैक रहा है। तो सर सबसे बड़ा नाम बताइए। अरे शिवम, कहाँ से आ रहे हैं?
शिवम। जी, गाजियाबाद से।
गाजियाबाद से। एक बार भाई का भी नाम पूछते हैं। भाई आपका नाम?
विमल।
और सर आपका?
आंसू।
तो कैसा लगा आपको, जितनी सारी चीज़ें आपको चाहिए थी गाड़ी के अंदर लगाने के लिए सारी कुछ मिल गई यहाँ पे?
हाँ, सब कुछ मिल गया।
कोई फिटिंग फिटमेंट के बारे में पूछता हूँ, कैसा लगा फिटिंग फिटमेंट कैसी रही?
फिटिंग फिटमेंट ठीक है।
फिटिंग फिटमेंट ठीक लगी, जिस तरीके से सोच के आए थे सारा कुछ वैसा काम हो गया है
हाँ,
उससे अच्छा है।
उस।
उससे अच्छा है।
और नंबरिंग करनी हो 10 में से कितने नंबर देना चाहोगे आप?
10 में से 10 देना चाहेंगे।
10, 10 out of 10।
अब after अभी 10 में से 10, 10 out of 10।
अभी तक जितना हो चुका है Complete number से सेटिस्फेक्शन कंप्लीट है अपना।
बिल्कुल बिल्कुल,
कहीं कुछ आपको लगा हो ऐसा कुछ?
अभी तक तो नहीं।
बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है।
बिल्कुल
रिकमेंड करोगे कभी फ्यूचर में, मतलब आपने दोबारा से कुछ काम करवाना हो तो?
श्योर भाई, श्योर।
और पेमेंट वगैरह?
एक अपनी नई गाड़ी ब्रीजा के लिए भी रिकमेंड किया हुआ है।
एक i20 है।
हाँ, कोटेशन वगैरह बनवा लिया है और एक i20 भी आएगी।
तो तीनों भाई गाजियाबाद से ही आ रहे हैं।
हाँ।
पेमेंट कितना कर दिया आपने? पेमेंट पूछना है।
64,000।
64,000 रुपीज़। तो दोस्तों सारी कुछ एक्सेसरीज थी जो कि इस nexon के अंदर इंस्टॉल करी गई। आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो लाइक जरूर करें, चैनल पर सब्सक्राइब करे बगैर ना जाएं। Thanks for watching this video.